हेलो दोस्तो आज हम हाजर हैं आपके सामने एक बहुत ही जादा पॉपिलर प्रोड़क्ट लेके यह शाक टैंक का प्रोड़क्ट है और इस प्रोड़क्ट के साथ मैं आप सभी के सामने हाजर हूं यह एक रिव्यू विडियो है और यह बॉटल खाली है आप देख सकते हैं यह बॉटल पूरा खाली है देख लिजे कुछ नहीं गिर रहा है यह बॉटल खाली है एक दोबूंद होंगी मैं बताते तो पहले है क्या ठीक है यह है अमीवी हरबल्स का केश पल्लव होम मेड हेर ओईल यह शाक टैंक प्रोड़क्ट है यह प्रोड़क्ट शाक टैंक में भी आया था और इसके बहुत जादा मैंने रिव्यूज देखे थे और यूट्यूब में भी बहुत सारे विडियो इसके देखे थे मतलब बड़े-बड़े मैंने मीरा राजपूत है शाहिक कपूर की वाइफ उसको भी देखा था कि वो इसका रिव्यू कर रही थी और बोल रही थी कि बहुत ही जादा अच्छा प्रॉडक्ट है तो मैंने सोचा कि चलो मैं भी ट्राय करती हूं क्योंकि यह अफर्डिबल तो है अफर्डिबल है यह भी कह सकते हैं नहीं एक बार खड लाए इसलिए मैं सोचःत है लेकिन नहीं एक प्रॉडिबल कुछ लोगों के लिए हैं और कुल दिए तो दो देख लीजेया बजट में बता रेती ओंको सका प्राइस कितना है इसका एक्च्छल प्राइस है सिक्सेंडिज नंक्ष के लएक यह जाय तो यह कोम यह कोम आपको इसको क्यां लगाना कोम यहां बब्लकुल से लग जाता है इसका craftsmanship bottle का देखा जाए तो बहुत अच्छा है बहुत अच्छे से bottle बनाए गया है no leak कोई भी leak week का कोई जंजट नहीं है इसमें और तो oil की अगर smell की बात करें तो कुछ जादा ही strong है यार बहुत strong है बहुत जादा मतलब आप इस और मतलब की मैं कह सकती हूं कि आप इस hair oil को लगाके कहीं public place में तो जाना पसंद नहीं करेंगे क्योंकि इसकी खुश्बू जादा ही strong है बहुत जादा strong है इवन इतना strong है इसकी खुश्बू जाती नहीं है बालों से तो इसकी खुश्बू काफी strong है देखते हैं थोड़ा सा बचा हो अगर हाथ में तो आ जाएगा कुछ नहीं बचाया है मैंने इसको पूरा अच्छी थरीके से खतम कर दिया है यह देखे थोड़ा सा बस हलका सा आया यह यह light brown color का hair oil है और पता नहीं इसमें क्या क्या है बट यह handmade है ऐसा वो claim करते हैं अब मैं इसके review पर आती हूं कि मैं इस पूरे bottle को लगा ली एक expensive bottle 550 रूपीज का 100 ml सर्फ मिल रहा है normal coconut oil से अगर compare करो तो काफी expensive है यह तो इस हिसाब से अगर इसके handmade oil होने के claim पर बच जाएं और इस बार प होंगी कि जब मैं इसको लगा रही थी मैंने एक महिना ही लगाया एक महिने में यह पुरा bottle कतम हो गया तो जब मैं इसको लगा रही थी ना तब मेरा hair loss जो था वो बहुत कम था मतलब मेरे बाल तब नहीं गिरते थे जब मैं इसको लगाती थी तो मेरे बाल गिरने एकदम स तो काम हो गय थे मैं यह definitely कह सकती हूं डान्रफ इश्व था जो मुझे वो भी चला गया था डान्रफ बिल्कुल भी नहीं था डान्रफ कम्प्लीटली चला गया था मेरे स्कैल्प से लेकिन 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 ग्रोथ के मामले में देखा जाए तो एक महिने में मैंने कोई भी ग् में या फिर नए हेर नहीं देखिए अपने स्काल्ट में ग्रोथ के मामले में यह प्रॉडक्ट उतना अच्छा नहीं है या फिर कह सकते हैं कि कि किसी भी प्रॉडक्ट को एक महीने के बेसिस पर मैं जज नहीं कर सकती क्योंकि अमीवी हर्बल खुद क्लेम करता है कि आप 550 रुपीज का अगर है रॉयल लगा रहे हूं वह भी 100 अमल तो मेरे लिए एक्सपेंसिव है यह तो मैं इस रॉयल के साथ कंटिन्यू नहीं करना चाहूंगी प्लस इसकी सबसे बड़ी इश्यू यह है इस रॉयल को लगाने के बाद सबसे बड़ा इश्यू यह कि एक तो कहीं गए हो तो आप इस हैर ओयल को तो लगा के कभी भी जाना पसंद नहीं करोगे क्योंकि इसका स्मेल बहुत स्ट्रॉंग एवन शांपू करने के बाद भी इसका मतलब की स्मेल बाल से जाता नहीं है तो मैं यह कहूंगी कि ओवरॉल इसका रिव्यू ओके-ओके टाइप प्रॉडक्ट है बहुत अच्छा भी नहीं है बहुत खराब भी नहीं है तो मैं इसे 3 out of 5 देना चाहूंगी मेरा रेटिंग 3 out of 5 है 3 मैं इसले दे रही हूं क्योंकि इसने मेरे बालों का गिरना सेकेंड एप्लिकेशन से ही कम कर दिया था मतलब सेकेंड एप्लिकेशन के ब अच्छा है लेकिन मैं इसको नहीं देखी इसलिए मैं इसको 3 दे रही हूं साथ में इसका स्मेल बहुत स्ट्रॉंग है क्योंकि कुछ दिन के अप्लिकेशन के बाद मुझे लगाने का बन नी करने लगा था यह भी रीजन है इसको छोड़ने का कि मेरा दा सर्थ दर देने लगता था इसको लगाने के बाद इसलिए मैं छोड़ दी इसको लगाना तो अगर आप चाहें तो खरिच सकते हैं यह फ्लिपकार्ट और Amazon में भी अवलेबल है साथ में Amiwi हरवल के वेबसाइट में भी एवलेबल है तो आप चाहें तो आँसे खरिद सकते हैं इसे हो कॉल आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं मुझे कमेंट सेक्षिन में और कमेंट सेक्षिन में रिकमेंड करें कि मुझे और कौन कौन से प्रोडक्स को ट्राय करना चाहिए मैं आपको ट्राय करके बताऊंगी मेरा एक्स्पिरियंस कैसा था ताकि आप स्मार्ट परचिस कर पाएं और मतलब बजट फ्रेंडली प्रोडक्ट खरिद पाएं अगर आपको budget friendly product चाहिए तो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज लाइक करें comment section में बताएं share कीजिए, subscribe कीजिए और मेरी वीडियो उसको पूरा देखा कीजिए ताकि हमारा भी ग्रोथ हो ताकि हम आपके लिए smart products लेके आएं और आप smart purchase करें thank you so much, मलते हैं next video में